हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सर? होप आप लोग बहुत अच्छे होंगे। मैं आपका अपना सुजय कुमार स्वागत करता हूं अपने चैनल sk Excel trick पे। दोस्तों आज आप जानेंगे Date of birth का कैलकुलेशन कैसे करते हैं। आप मेरे स्क्रीन पे देखिए, मैंने यहाँ पे ट्रिक लिख रखा है Y, YM और MD। अब मैंने यहाँ पे ऑलरेडी किसी का Date of birth दे रखे हैं। अब देखिए यहाँ पे उसका ईयर 30 और मंथ 2 और डे जो है 23 निकला है। चलिए, अगर आप किसी का निकालना चाहते हैं Date of birth तो आप खुद से निकाल सकते हैं। सपोज that मान लीजिए मैं यहाँ पे Date of birth जो है चेंज कर देता हूं और यहाँ पे मैं 20 कर देता हूं, 10 कर देता हूं, चलिए 10 कर देता हूं और यहाँ पे 90 कर देता हूं और एंटर प्रेस कर देता हूं। ऑटोमेटिक जो है आपका ये फॉर्मूला काम करेगा। चलिए कैसे हम निकाले हैं वो मैं आज आपको इस वीडियो में बताता हूं। इक्वल टू DATE dated if, ध्यान रखें इक्वल टू डेटेड if. अब यहां पे कह रहे हैं कि डेटेड if में तो ये जो डेट है इसको आप सेलेक्ट कीजिए, कोमा। अब यहां पे क्या लिखना है, टुडे, यानी आज का दिन। सपोज that मैंने यहाँ पे टुडे लिखा है, तो अगर आप चाहते हैं कि यहाँ पे एक डेट निकाल के टाइप कर दे आज का दिन, तो कर सकते हैं सिंपली, कोई दिक्कत नहीं है। तो मैंने इसलिए मैनुअली यहाँ पे जो है फॉर्मूला लगा दिया टुडे। अब यहाँ पे क्या करना है, इस ब्रैकेट को क्लोज कर देना है, कोमा डबल कोटेशन, वहां पे आपको क्या लिखना है वाई, क्योंकि मैंने यहाँ पे ऑलरेडी वाई लिख रखा था। ब्रैकेट क्लोज कीजिए और एंटर प्रेस कर दीजिए, 30 निकल गया। अब यहाँ पे देखिए मंथ निकालना है आपको, equal to dated if bracket open कीजिए और आपको वही डेट सेट करना है जो उस लड़के का Date of birth है, कोमा टुडे, ब्रैकेट को क्लोज करें, कोमा डबल कोटेशन और यहां पे क्या लिखना है YM double quotation bracket close और एंटर। ये हो गया उस लड़के का मंथ। अब हमें निकालना है day, equal to dated if bracket open date of birth comma today bracket close comma double quotation, यहां पे आपको लिखना है YM double quotation, sorry यहां पे YM नहीं MD लिखना है, डबल कोटेशन ब्रैकेट क्लोज और एंटर। ये देखिए, यानी कि 30 ईयर, यानी कि ये हो गया 30 साल 8 महीना 1 दिन का। होप आपको ये फॉर्मूला अच्छा लगा होगा। अगर आपको ये फॉर्मूला अच्छा लगा होगा तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक कमेंट शेयर जरूर करें। Thank you so much for watching.